दोडा की जिला ग्रामी यूथ वेलफेर एस्सेशेशन तथा जॉइंट सिवल सोसाइटी दोरा आए डोडा की ओल्ड बास्टेंड पर रियास्ति सरकार की खिलाप जोरदार नारवाजी कर दर्ना दिया गया परदर्शन कारियों का नेतरतव जॉइंट सिवल सोसाइटी के कनवीनर नासिर खोरा डीडियेफ के अधिक्ष इस्तियाख एहमद देव तथा जिला ग्रामी यूथ वेलफेर एस्सेशेशन के अधिक्ष फरीद एहमद नाइक दोरा किया गया परदर्शन के दोरान नेतरों ने मांग करते हुए कहा कि डोडा के सरकारी डिग्री कालेज में पीजी की कलासे शुरू की जाएं तथा अंडर ग्रेजुएट के लिए तीन चार अतितिक्त कलासरूम बनाए जाएं उन्होंने सरकार को आखरी चेताब में देते हुए कहा कि उनकी मांगों को जल्द पूरा किया जाए मतालबात है जोड़ा डिग्री कालेज में पोश्ट ग्रेजुएशन कलासे शुरू की जाएं और अंडर ग्रेजुएशन में तीन चार नए मधामी जिवह रिटन बेजा है वो शुरू किया जाएं और तीसरा मतालबा है जो कालिज में इंफ्रास रिट्रेक्टर की कमी है एक कलास्रूम कंप्लेक्स और मल्टी पर्पस हाल इसके लिए हम पिछले 14 परसूल से जदोजहत कर रहे हैं और आज हमने फाइनल वारिनिंग दी है हुगूमत को अगर वो हमारे इन मतालबात पे PG कलास अंडर गेटवेशन लेवल पे नए मदामिन और इंट्रास रिट्रेक्टर की कमी है उसको पूरा नहीं करती है तो शायद आने वाले वक्त में यहां की जो तहरी है वो पूरतशुद भी हो सकती है जिसकी तमाम जिमेदारी हुकूमत पर होगी क्योंकि 15, 16, 20 कालज़ों में यह मदामिन शुरू हुए है और बनियते मुद्रिमाना घरते मुश्तर का रखते हुए डोडा कालज़ को जो है वो इग्नोर किया गया है यह नाकाबले बर्दा डोडा से आविद हुसेन बानी अला टिडिया नियूज